हाई गाईज फिलकम बैक टो मैं चानल मैं हूँ खुशी आज मैं एक सॉब की रिव्यू करने वाली हूँ वो है फ्रूट अफ दा यूर्थ बोलके मूर और मूर फेसियल बार के उपर आप देख सकते हूँ इसके पैकेच में काफी क्यूर सा है एंड छोटू सा है एंड यह स में कर दो कर civिय यह चाहिताना एक आवे चाहिए तरह प्रद् डिया रिकाष्स में तो आकर दो को में इसको फेसिह साब्स आभी एफिल सकते हुए जैसे कि तरह भी हैँ स्केम को यह एक्षी एंग करता है क्लिंजर की तरह हमारे फेस को क्लीन करता है टोनिंग भी करता है और मोश्च राजर भी करता है तो मैं अभी इसकी पैकेजिंग आपको श्यार करूंगी एंड मैं इसको आधा यूज कर चुकी हूँ इसलिए आपको शेयर कर रही हूँ एंड इसकी जो प्राइज है आपको ऐसे एक अलग सा नहीं मिलेगी एक बॉक्स में फोर सेट आता है इस तरह की तो आप ऐसे ओनलाइन से सोरी ओनलाइन से नहीं तो मार्केर से आप ले सकते हो एंड यह प्रोड़क इससे जो है आखनी की प्रॉब्लम जिनकी ज्यादा होती है उसको यह रेडियूस करने में हेल्प करती है एंड फेस में जो डेट सल होती है उसको यह निकालती है इसके डेमो भी करके दिखाऊंगी तो आप विडियो पूरा देखिए एंड उसकी पैकेजिंग की बात करके इसको अप्लाइ कर सकते हैं लेकिन मैं ऐसे बिल्कूल भी नहीं करती हुआ कि अकनी के कारना अगर फेस में डायरेक्ट शोब अप्लाइ करते हो तो फिर जब दुबार आप अप्लाइ करोगे वहीं आपके फेस में लगके फिर आकनी हो सकती है तो इसले मेरी हैंड को जो है थोड़ा सा मैं गिला करके सौब को हाथ में ही लेके अपने फेस में अपलाई करती हूँ यह काफी और गानिक और नेचुरल ब्रांड है जो की प्रॉड़क्ट है काफी अच्छी लगी मुझे यह जो है आप 3 यह तक आराम से यूज़ कर सकते हैं इस प्रॉड़क्ट को और इसमें जो है काफी नेचुरल इंग्रियंट से जो की आपके स्कीन के लिए काफी बेनेफिट है जो की मेरी हॉर्मोनाल चेंज के कारण इसलिए में कुछ भी प्रॉड़क्ट भी इसमें अप्लाई नहीं की फिर इसको ही यूज़ करती थी तो इस product में जो है काफी सारी benefit है तो मेरी skin के लिए काफी अच्छा रहता यह product अभी apply कर रही हूँ और आगे भी इसको use करूंगी recently यह मेरी favorite है and इसमें जो ingredient है आपकी skin को naturally यह और भी glory and fresh बनाएगा आप इसकी जो fragrance से काफी mild है और बहुत ही अच्छी लगती है और मैं इसको जो है सुभा और evening और रात को apply करते हूँ जब भी मैं kitchen में कुछ भी काम रहता है तो मेरी face जो काफी oily हो जाता है और मैं इसकी demo करके दिखाऊंगी तो चलिए देखते हैं यह जो soap है आप ऐसे cardboard box में रख सकते हैं नहीं तो आप एक साबुन case में रख सकते हैं लेकिन यह soap जो है बहुत जल्दी dry हो जाती है अप्लाइ करने के बाद अगर कुछ देख खुला रख दें तो यह बहुत जल्दी dry हो जाती है और यह travel friendly भी है और काफी छोटा सा product है जो कि आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपके bag में इसको डाल के आराम से ले सकते हैं बहार यह product काफी अच्छी लगी आप चाहे तो इसको यूज कर सकते हैं इसके link जो हम description box में देदूंगी आप आहां पर जाके चेक कर लिजिए अगर आपको यह video helpful लगी हो अच्छी लगी हो तो please में चालंग को like, subscribe and comment कीजिए and side में जो bell icon है उसको press कीजिए जो की मेरी video की notification आपको मिलती रहेगी and मेरी instagram में आप follow कर सकते हैं जो की cypria diaries से मेरी instagram की id की name and okay guys bye bye